आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, if the angle between the hours hand and minutes hand is around 180 degree and the hours hand is midway between 12 and 1, what is the time shown by the clock? So इस क्वेश्चन में कहा गया है आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच का एंगल 180 डिग्री है। आवर हैंड को 12 और 1 के बीच में देखा गया है, तो आवर हैंड की जो लेंथ होती है वो स्मॉलर होती है, तो 12 और 1 के बीच में इसको देखा गया है, और जो मिनट हैंड होगी वो 180 डिग्री इसके सामने बिल्कुल होगी। तो ऐसे में आपको टाइम बताना है इसमें क्या हो रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे ये आवर हैंड 12 को क्रॉस कर चुकी है, इसका मतलब जो आपका आवर में होगा वो 12 आवर होगा, और आपका मिनट जो होगा, ये जो मिनट हैंड है ये बिल्कुल इसके सामने है, इसका मतलब ये 6 को क्रॉस कर चुका होगा। अब 6 से लेकर के 7 के बीच में 5 मिनट तक होते हैं, तो 1 2 3 4 5, यानी कि 5 जो होगा वो 7 पे लाई करेगा। तो अपन ऐसा बोल सकते हैं 6 तक तो 35 मिनट हो जाते हैं, तो 35 प्लस 36 प्लस 37 यानी कि 12 आवर 37 मिनट, या फिर आप इसको 12 आवर और 38 मिनट भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन जो होगा, मतलब राइट आंसर जो होगा वो 12 आवर 37 मिनट होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।